तो ये है आपका फर्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर आपका क्या गिवन है, कैलकुलेट हाफ पावर फ्रीक्वेंसी। आपको निकालनी है हाफ पावर फ्रीक्वेंसीज, यानी कि आपको क्या निकालना है यहाँ पे, यहाँ पे निकालने को बोल रहा है आपका F1 and F2 की वैल्यू क्या होगी, F1 F2 आपके क्या होंगे, कब, of a series resonant circuit. Series resonant circuit है where the resonance frequency is 50 hertz, जहां पे रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आपकी कितनी गिवन है यहाँ पे 50 हर्ट्ज, यानी कि ओमेगा नोट की वैल्यू यहाँ पे आपका गिवन है, कितना हर्ट्ज में है तो यहाँ पे आपका 50, sorry F naught, F naught it is equal to आपका कितना गिवन है भाई 50 आपका गिवन है। और बैंडविड्थ आपको गिवन है, बैंडविड्थ यानी कि आपको गिवन है F two minus F one this is equal to twenty five hertz, ठीक है, ये आपको गिवन है। तो अब देखो यहां से आपको निकालना क्या है, आपको एफ वन एफ टू की वैल्यू निकालनी, तो कैसे निकालेंगे, हमने देखा था कि रेजोनेंस के ऊपर आपका जो ये एफ नोट होता है, this is the geometric mean of F one and F two, ठीक है, ये आपका ज्योमेट्रिक मीन होता है एफ वन और एफ टू का, यानी कि इसकी वैल्यू गिवन है आपकी 50। तो दोनों साइड स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करने पे आपका क्या आएगा F one F two this is equal to fifty का स्क्वायर, और 50 का स्क्वायर आपका कितना होता है 2500, 2500 आपका होता है, 2500 बोल सकते हैं या फिर 2500 आपका कह सकते हैं यहां से। और ये आपका गिवन है दूसरे टर्म, तो इसमें से किसी भी एक को आपका निकाल लीजिए और दूसरे के अंदर आपका पुट कर दीजिए। यानी कि अगर हम इसमें एफ वन की वैल्यू निकालें, F one it is equal to two five zero zero divided by F two और पुट कर दें आपका इस इक्वेशन के अंदर, तो यहां से दो एक इक्वेशन आपकी बन जाएगी और एफ टू की वैल्यू आ जाएगी। देखिए कैसे, इसको हम रखेंगे F two, F two minus two five double zero divided by F two this is equal to twenty five. तो इसको इस तरफ में लेके आइए, यहां से इसका एलसीएम लीजिए, ये आपका आएगा एफ टू का square minus twenty five F two minus पच्चीस सौ, this is equal to zero. So this is, ये आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी हो जाएगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये आपकी क्या बन जाएगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन और इसके रूट क्या होते हैं, this is, uh, इसको कंपेयर कर लीजिए A x square plus B x plus C equal to zero के साथ में। तो एक्स की जो वैल्यू होती है this is equal to minus B plus minus under root B square minus four A C divided by two A, ठीक है। तो ये आपके इसकी वैल्यू आ जाएगी। यहां से सिमिलरली आपकी एफ टू की वैल्यू क्या आएगी, F two it is equal to minus का बी माइनस माइनस प्लस, तो प्लस का 25 प्लस माइनस दोनों साथ में लेते हैं अंडर रूट बी का स्क्वायर यानी कि 625 और माइनस का फोर ए सी है तो माइनस का फोर इंटू पच्चीस सौ यानी कि आपका हो जाएगा ten thousand plus ten thousand plus ten thousand divided by two times A divided by two, ठीक है। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, एक ही जगह आपका वन है यहाँ पे, इसको जब हम आपका सोल्व करेंगे तो, तो यहाँ से आपका आएगा this is nearly equal to लगभग आपका आ जाएगा यहाँ से चलिए 12.5 आपका यहाँ से, और आ, ये आपका होगा लगभग आपका 50 से अबव, नहीं सॉरी 100 के आसपास, 100 डिवाइड बाई टू, टू ट्वेंटी, तो ये आपका लगभग देगा 64 के, 63 या 64 के आसपास, 64 हर्ट्ज। आप इसको कैलकुलेटर से भी सोल्व कर सकते हो, अप्रोक्सीमेशन भी आप मार सकते हो। अप्रोक्सीमेशन कैसे मारना आपको, ये 10,000 है तो 10,000 का अंडर रूट आपका कितना होता है, 100 आपका होता है, 100 डिवाइडेड बाई 2 यानी कि आपका आ, आ, ये आपका हो जाएगा फिफ्टी, तो fifty plus twelve point five sixty two point five और लगभग एक और जोड़ दीजिए तो लगभग सिक्सटी फोर के आसपास आपकी आ जाएगी वैल्यू। तो एक अगर आपका 64 है, एफ टू की वैल्यू 64 है, एफ टू है तो एफ वन यहाँ पे ले आइए, इसमें से माइनस कर दीजिए तो एफ वन की वैल्यू आपकी यहाँ से आ जाएगी नियरली इक्वल टू 39 हर्ट्स। तो अगर ये क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में आता है तो आप इसको अप्रोक्सीमेशन से कर सकते हो। अगर ये क्वेश्चन आपका आता है आपका कन्वेंशनल पेपर में तो आप इसको कैसे कर सकते हो, या सब्जेक्टिव पेपर आप जिसको बोलते हो उसके अंदर अगर आपका आता है तो आ, इसको आप अपने कैल्सी के अंदर वैल्यू पुट कर दीजिए, डायरेक्ट आपका कैल्सी वैल्यूज दे देगा। तो ये आपका फर्स्ट न्यूमेरिकल था। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट न्यूमेरिकल। इस क्वेश्चन में आपका दे रहा है कि एक आपका एसी सोर्स है और ये सप्लाई दे रहा है आपका किसको, पैरेलल एलसीआर सर्किट को with a capacitor and a coil, यानी कि एक कोयल है और एक आपका कैपेसिटर है। तो ये आपका केस फर्स्ट बनता है पैरेलल का, ठीक है। आप इसको नोट्स के अंदर देख सकते हो, फर्स्ट केस है आपका, या आप लेक्चर्स के अंदर भी देख सकते हो पीछे, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका केस है और यहाँ पे आपका कनेक्ट है एक सप्लाई सोर्स और इसकी जो आपकी वोल्टेज है यहाँ पे सी की वैल्यू आपको निकालनी है पहले, ठीक है। और यहाँ पे आपका है 220 वोल्ट और 100 हर्ट्ज, और 100 हर्ट्ज पे ही आपकी बोल रहा है ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी भी है, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ 100 हर्ट्ज, जहां पे आपका जो कॉइल है उसका जो आपका रेजिस्टेंस है वो है आपका 50 मिली ओम, 50 मिली ओम, और ये आपका कॉइल का इंडक्टेंस दे रहा है 5 मिली हेनरी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से आपका क्या निकाल सकते हैं पहले उसको देखते हैं। तो यहाँ से आपका रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आपकी क्या होती है, F naught, this is equal to one upon two pi, और इसके केस में आपका रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी क्या थी अगर आपको याद हो तो आप इसको डायरेक्ट कर सकते हो, one upon L C minus R square divided by L square, ठीक है। ये आपकी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी हो जाती है। अब यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कीजिए भाई टू पाई एफ नोट के साथ में, टू पाई एफ नोट, इसको मैं लिख सकता हूँ टू पाई एफ नोट का square, this is equal to one upon L C minus R square divided by L square. इस बार इसको उस तरफ में लेके जाइए और एल से मल्टीप्लाई करवानी है आपको, सी की वैल्यू आ जाएगी आपकी। तो कैसे आपका निकालेंगे देखो, पहले इसको इस तरफ में लेके जाते हैं, टू पाई एफ नोट का square plus R square divided by L square, ठीक है। और साथ में इसको इस तरफ में ले आए, this is equal to one upon L C, L के मल्टीप्लाई करा दीजिए या फिर इसको यहाँ पे ले आइए, सी को यहाँ पे, तो C it is equal to one upon L, और अंदर आपका कितना बचा टू पाई एफ नोट का square, two pi F naught का square plus R square divided by L square, ठीक है। इनकी वैल्यू जरा पुट करके देखते हैं क्या आएगा, this is equal to one upon, now what is the value of L, L की वैल्यू 5 मिली हेनरी यानी कि 5 into ten is power minus three.
Into two pi F naught, यानी कि आपका हो जाएगा टू पाई इंटू हंड्रेड, और इसका क्या हो जाएगा square plus R square. R square का मतलब आपका कितना हो गया, आर स्क्वायर का मतलब यहाँ पे है आपका, दैट is are की वैल्यू है फिफ्टी मिलीओम, यानी कि फिफ्टी का square into ten is power minus six divided by L का स्क्वायर। एल का स्क्वायर कितना है ट्वेंटी फाइव इंटू, क्योंकि फाइव का square twenty five into ten is to power minus six, तो ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, सोल आउट, ठीक है। कैसे करेंगे सोल आउट, यहाँ पे पच्चीस सौ आ जाएगा, पच्चीस सौ डिवाइडेड बाई पच्चीस, यानी कि यहाँ पे हंड्रेड बचेगा। यहाँ से आपका कंक्लूजन कितना आएगा, this remains hundred, ठीक है। और यहाँ पे आपका, अ, hundred into two, two hundred into pi, या फिर, अ, अ, जब हम इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका देगा, अ, छः सौ अट्ठाईस के आसपास, ठीक है। छः सौ अट्ठाईस का स्क्वायर प्लस हंड्रेड करना है और साथ में आपको ये थाउजेंड डिवाइडेड बाई से डिवाइड करना है, तो यहाँ से आपका लगभग आंसर आ जाएगा, अ, सिक्स ट्वेंटी एट का square into five plus hundred, लगभग फोर्टी नाइन के आसपास आना चाहिए, that is forty nine point four milli farad, ठीक है। इतना आपका क्या आ जाएगा, कैपेसिटेंस आ जाएगा, ठीक है। एक बार आप इसको चेक भी कर सकते हो, आ, सही है कि नहीं, यहाँ पे कैलकुलेटर लेके, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आपका, आ, ऑब्जेक्टिव में तो नहीं फंसने वाला है। तो यहाँ पे आपका मोस्ट प्रोबेबिलिटी है आपका ये क्वेश्चन आपका कहाँ पे आ जाए, कन्वेंशनल के अंदर आ जाए, ठीक है। तो ये आप बाकी आप देख सकते हो, हो सकता है आपका कई बार, अ, एग्जाम को लेंथी बनाने के लिए भी आपका ऐसा कर सकता है कि, अ, ऐसा क्वेश्चन आपका इंसर्ट कर दे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से आप, आपके आगे किसकी वैल्यू, कैपेसिटेंस की value at the frequency of hundred hertz, ठीक है। तो शायद आप एक, एक इसको चेक कर लीजिए। क्वालिटी फैक्टर अब आपको निकालना है, तो calculate quality factor, Q factor आप कैसे निकालेंगे, देखो Q factor this is equal to क्या होता है आपका क्वालिटी फैक्टर इसके केस में। अच्छा, इसके केस में हमने क्वालिटी फैक्टर नहीं देखा था, तो क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू आपकी क्या होती है, omega naught divided by bandwidth. अभी सिर्फ ओमेगा नॉट की वैल्यू पता है, ओमेगा नॉट भी नहीं पता, खैर हमें एफ नॉट ही पता है, तो यहाँ से इसको वैसे भी लिख सकते हैं F naught divided by delta F, ठीक है। तो बैंडविड्थ आपको अभी नहीं पता, बैंडविड्थ की वैल्यू भी आपको निकालनी है शायद, आ, या नहीं, बैंडविड्थ आपको नहीं निकालनी, बट हाँ हाफ पावर फ्रीक्वेंसी आपको निकालनी है, तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, बैंडविड्थ भी आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो यहाँ से क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू आपकी क्या होगी, यहाँ से this is equal to, uh, omega naught, इसकी वही होती है जो सीरीज की होती है, omega naught L divided by R, ठीक है। तो यहाँ से इन तीनों की वैल्यू आपके पास में है, इसको पुट कर दीजिए। ओमेगा नॉट की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, two pi into F naught, यानी कि हंड्रेड इंटू एल आपका कितना है, five into ten is power minus three divided by आपका fifty into ten is to power minus three. ये आपका कैंसिल आउट, फाइव से ये कैंसिल आउट, टेन यहाँ से ये cancel out, this is, uh, twenty pi, और ट्वेंटी पाई का मतलब आपका हो गया twenty into pi three point one four, इसका two times six point twenty eight, तो सिक्सटी टू पॉइंट एट थ्री, इतना आपका क्या आ जाएगा, क्वालिटी फैक्टर आपका आ जाएगा। अब क्वालिटी फैक्टर अगर आपके पास में आ गया तो बैंडविड्थ भी कैलकुलेट कर सकते हैं। Bandwidth it is equal to F naught divided by this, तो डेल्टा एफ बैंडविड्थ आपकी हो जाएगी, और यहाँ से आपका आ जाएगा delta F F naught divided by Quality factor, this is equal to 100 divided by 62.83, so this will becomes delta F। इसकी वैल्यू शायद आएगी 1.59 के आसपास। तो ये आपका बैंडविड्थ होगी। अब आपको हाफ पावर फ्रीक्वेंसी बतानी है, तो हाफ पावर फ्रीक्वेंसी केस में हम यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन यूज कर सकते हैं। कैसे? F one it is equal to bandwidth, sorry F naught, F naught, F naught minus bandwidth divided by two. तो यहाँ से एफ नॉट की वैल्यू 100 माइनस 1.59 डिवाइडेड बाई 2, तो ये आपका देगा लगभग 99 पॉइंट समथिंग, 99.20 समथिंग सेवन एंड 205 या 250 कुछ ऐसा। और सिमिलरली एफ टू की वैल्यू आपकी आ जाएगी F naught resonant frequency plus bandwidth का हाफ, ठीक है। अप्रोक्सीमेट आपका कैलकुलेशन करने के लिए यहाँ से 100 प्लस बैंडविड्थ का हाफ 1.59 डिवाइडेड बाई 2.75 के आसपास आएगा, 0.8 मान लीजिए, तो यहाँ से 100.8 के आसपास 759 मान लीजिए, चलिए ठीक है। और यहाँ से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कुछ ऐसा आ जाएगा। तो ये थी आपकी क्या, आ, इस क्वेश्चन के अंदर आपने इसको सब कुछ देखा। यहाँ पे क्वालिटी फैक्टर कैसे निकालते हैं, कैसे आपका पैरामीटर कैलकुलेट करते हैं, कैसे आपके रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी अगर नहीं गिवन होती, पैरामीटर गिवन होते तब वो भी कैलकुलेट कर सकते हैं आपकी, आ, डेल्टा एफ यानी बैंडविड्थ और हाफ पावर फ्रीक्वेंसी भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये इस क्वेश्चन के अंदर हम आपका देखते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल। इस क्वेश्चन में आपका बता रहा है कि एक कॉइल है आपकी जिसका रेजिस्टेंस है आपका 10 ओम और इंडक्टेंस है उसका 0.5 हेनरी, ठीक है। कॉइल है आपकी, तो पहले कॉइल को बनाते हैं, यानी कि इसका रेजिस्टेंस कुछ गिवन है और साथ में इसका क्या गिवन है, कुछ इंडक्टेंस गिवन है। यहाँ पे आपका गिवन है this is 10 ohm and this is 0.5 henry, ठीक है। It is connected in parallel with a 400 microfarad capacitor, यानी कि इसके पैरेलल में क्या कनेक्ट है वही आपका एक चार सौ, चार सौ माइक्रोफैराड का कैपेसिटर कनेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका एक वोल्टेज सोर्स है और आपको जो निकालना है उसके अंदर क्या निकालना है, कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी. पहले फ्रीक्वेंसी निकालनी है at with the circuit will act as non inductive resistance. Non inductive का मतलब आपका ये हुआ कि आपका, आ, किसकी तरह बिहेव कर रहा है, ये आपका प्योर आपका इंपिडेंस की तरह बिहेव कर रहा है। तो वहां पे यानी कि आपको फ्रीक्वेंसी निकालनी है कौन सी, रेजोनेंट की फ्रीक्वेंसी। तो इस सर्किट की रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आपकी क्या होती है, हम ओमेगा नॉट को लिखते हैं, this is equal to under root one upon L C minus R square divided by L square, ठीक है। यहां से इन, इनकी वैल्यू आपको गिवन है, this is one upon L, L की वैल्यू कितनी है, point five into four hundred into ten raised power minus six minus R का स्क्वायर यानी कि टेन का स्क्वायर डिवाइडेड बाई एल का स्क्वायर यानी कि पॉइंट फाइव का स्क्वायर, ठीक है। ये आपको गिवन है, इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से आपका आएगा four hundred into zero point five यानी टू हंड्रेड, तो one upon two hundred into ten raised to power minus six, ठीक है। और यहाँ पे माइनस का हंड्रेड डिवाइडेड बाई पॉइंट फाइव का square one upon four, one upon four into four, ठीक है। ये आपका आ जाएगा टेन, अ, यहाँ से इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं, this is equal to, simple है आपका कैलकुलेशन, टेन इस पावर सिक्स और टेन जीरो, तो यहाँ से आपका बचेगा दस हजार बटे दो यानी कि फाइव थाउजेंड, ठीक है, फाइव थाउजेंड माइनस का फोर हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ से आपका आ जाएगा 5000 माइनस का 400, अ, यानी कि आपका, अ, 70 के आसपास आएगा शायद, नहीं 70 से थोड़ा कम आएगा। तो this is nearly equal to 68 मान लीजिए, 68 रेडियन पर सेकेंड। आप इसको कैलकुलेट करके देख सकते हो, लगभग इतना ही आना चाहिए। तो 68 रेडियन पर सेकेंड यहाँ से आ गया। अब आपको एफ नोट की वैल्यू अगर आपको चाहिए तो एफ नोट भी निकाल सकते हो, वन अपॉन टू पाई कर दीजिए इसके साथ में, omega naught divided by two pi, तो 68 डिवाइडेड बाई टू पाई लगभग आपका आ जाएगा ये, आ, थ्री टू जो सिक्स, आ, टेन के आसपास, ten point something, ten point nine मान लीजिए, टेन पॉइंट नाइन, आ, हर्ट्स में, ठीक है, टेन पॉइंट या कुछ टेन के आसपास आएगा। आप इसको कैलकुलेट करके देख सकते हो एग्जैक्ट कैलकुलेशन के लिए। अब आपको निकालना है इसका, अ, रियल पार्ट, तो रियल पार्ट इसका क्या हो जाएगा, Z it is equal to, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका क्या है, L divided by R C करके मैंने आपको बताया था। So this is 0.5 divided by R की वैल्यू कितनी है, 10 into four hundred into ten is to power minus six, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा एक दो तीन, और ये आपका देगा that ten is power minus three, so this is equal to thousand, thousand divided by eight, so this is equal to one twenty five ohm, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन के अंदर ये आपका डायरेक्ट आपका पूछ सकते हैं कई बार, ये आपका ये ऐसे दे दिया जाए तो हम अप्रोक्सीमेट आंसर निकाल सकते हैं। आपकी कैलकुलेशन थोड़ी फास्ट होनी चाहिए उसके लिए। और ये क्वेश्चन आपका, अ, कहीं पे भी आ सकता है, ऑब्जेक्टिव में भी, आपका सब्जेक्टिव में भी, अगर एग्जामिनर चाहे तो, ठीक है। और आपका डाटा चेंज करके दे सकता है, थोड़ा इसको कॉम्प्लिकेटेड भी बना सकता है। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको इसी वजह से बताए हैं ताकि आपको, आ, क्योंकि जो सीरीज आरएलसी सर्किट है और जो पैरेलल आरएलसी सर्किट है उसके तो कैलकुलेशन आपकी सिंपल होती है, लेकिन इसके अंदर कई बार हमें पता नहीं होता कि इसके अंदर क्या करना है, तो इस वजह से मैंने इसी के क्वेश्चन मोस्टली उठा के आपको बताए हैं। तो चलिए ये था आपका इस क्वेश्चन में। अब दे-, देखते हैं आपका नेक्स्ट न्यूमेरिकल। इस न्यूमेरिकल के अंदर आपको आर, एल और सी तीनों की वैल्यू आपको गिवन है और बताया है कि आपका कौन सा सर्किट है, सीरीज आरएलसी सर्किट, और सब कुछ पूछा है इसने, यानी कि resonant frequency, half power frequencies, bandwidth भी बतानी है और साथ में आपको बतानी है सिलेक्टिविटी। ये सारी चीजें आपको बतानी है कि आपकी क्या-क्या होंगी। तो इसको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले आपका निकालते हैं ओमेगा नोट। तो omega naught this is equal to one upon under root L C. तो one upon under root L C देखो क्या आएगा आपका, एल की वैल्यू आपको गिवन है, एल की वैल्यू आपकी कितनी है, हंड्रेड मिली हेनरी और यहाँ पे टेन मिली फेराड। तो ये आपका हो जाएगा hundred into ten is to power minus three into ten into ten is power minus six. तो ये आप आपस में कैंसिल आउट और ये ऊपर जाएगा तो, आ, तो ten is power, minus six इससे बाहर आएगा टेन पावर थ्री, तो थाउजेंड रेडियन पर सेकेंड, इतनी आपकी क्या हो जाएगी, ये फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। तो ओमेगा नोट की वैल्यू आपके पास में आ चुकी है। अब हम निकालना है omega one and omega two. तो अगर आपको एग्जैक्ट फॉर्मूला याद है तो हम वहां से भी निकाल सकते हैं कैलकुलेट करके, अदरवाइज आप अप्रोक्सीमेट भी निकाल सकते हो। तो यहाँ से आपका एग्जैक्ट फॉर्मूले से इस बार निकाल के देखते हैं क्या आएगा आपका। तो omega one this is equal to minus R by two L और, अ, यहाँ पे minus under root R by two L का स्क्वायर और minus one upon L C.
ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा, यहाँ से ये देगा माइनस आर की जगह आपका कितना है ten divided by two into L की वैल्यू आपकी कितनी है, this is hundred into ten is to power minus three minus का अंडर रूट, यहाँ से आपका आएगा R divided by two L, तो R divided by two L, फिर से वही आपका ten divided by two into hundred into ten is to power minus three minus का वन अपॉन एल सी, यानी कि one upon L C, L C की वैल्यू सेम वही है आपकी hundred into ten is power minus three into ten into ten is to power minus six. तो यहाँ से आपका क्या आएगा, देखो हंड्रेड है आपका, ये आपका टेन is power minus one बचा, हंड्रेड डिवाइडेड बाई टू, यहाँ से आपका बच जाएगा अंदर से फिफ्टी माइनस, और ये आपका क्या हो जाएगा भाई, आ, यहाँ से आपने बताया था this is ten is to power minus six, ये आप आपस में कैंसिल आउट, तो ten is power minus six, ten is power minus की पावर सिक्स आपका आ जाएगा ऊपर, ठीक है। और यहाँ से आपका आएगा this is equal to minus का टेन, माइनस का ten divided by two into hundred into ten power minus three, यानी कि यहाँ से आपका ये कैंसिल आउट, और ये आपका यहाँ से hundred divided by two, hundred divided by two, ये आपका बचेगा फिफ्टी, यहाँ से आपका फिफ्टी, ठीक है, माइनस का। तो यहाँ से आपका इसको हम आ, वापस करके भी लिख सकते हैं, यानी कि इस टाइप से हम कर सकते हैं इसको, आ, शायद ये प्लस होना चाहिए माइनस होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका कैलकुलेशन करने के बाद में ये जो ओमेगा वन आपकी आएगी this is nearly equal to nine fifty one, क्योंकि टेन इस पावर सिक्स है तो टेन इस पावर थ्री आपका बाहर आएगा, इसमें से फिफ्टी आपका हटाएंगे तो ये लगभग नौ सौ इक्यावन पॉइंट पच्चीस के आसपास देगा। This is in radian per second. Similarly हम निकाल सकते हैं भाई आपकी किसकी वैल्यू, ओमेगा टू की value. Omega two it is equal to R divided by two L plus under root, यहाँ से आपका R divided by two L का square minus one upon L C है। तो इस बार आपका इसमें ये ऐड करेंगे तो एक हज़ार इक्यावन पॉइंट पच्चीस आपका आ जाएगा। This is radian per second, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा ओमेगा टू की वैल्यू। फिर इसके बाद में आपको निकालनी है बैंडविड्थ। बैंडविड्थ आपकी क्या होती है, this is equal to omega two minus omega one, और जब हम इसको करेंगे तो लगभग सौ के आसपास दे रहा है ये, लगभग सौ के आसपास। वैसे हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, omega naught, sorry this is R divided by L, ठीक है। तो आ, हमें क्या करना है इस बार, आपका बैंडविड्थ ओमेगा टू में निकालना है या ओमेगा की फॉर्म में निकालेंगे, तो ये आपका आर बाई एल होता है यहाँ से series R L C circuit का। तो इसके साथ में हम क्या करेंगे, टू पाई की मल्टीप्लाई कर देंगे, टू पाई इंटू एफ, तो यहाँ से आर डिवाइडेड बाई एल आ जाएगा। So this is nearly equal to hundred, hundred radian per second. तो ये आपकी बैंडविड्थ हो गई। अब लास्ट में आपका क्वालिटी फैक्टर, चलिए सिलेक्टिविटी निकालनी है, सिलेक्टिविटी या बैंडविड्थ की बात करें या क्वालिटी फैक्टर एक ही बात है। Quality factor it is equal to आपका क्या होता है, sorry W naught resonant frequency divided by delta omega. So this is equal to, ये आपका यहाँ से कितना आएगा, this is thousand divided by hundred, so this is equal to ten. ये आपका कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। तो सिलेक्टिविटी हम बता सकते हैं आपकी कितनी होगी, टेन।
इस न्यूमेरिकल के अंदर आपका दिया हुआ है रेजिस्टेंस कितना है, 1 किलो, और साथ में आपको गिवन है हाफ पावर फ्रीक्वेंसीज, यानी कि हर्ट्ज के अंदर गिवन है, तो यहाँ से हम लिखेंगे एफ टू की वैल्यू गिवन है भाई आपको 90 किलो हर्ट्ज, ठीक है, और एफ वन की जो वैल्यू गिवन है that is 10 kilo hertz, ये आपकी कितनी है 10 किलो हर्ट्ज, ये वैल्यूज आपको गिवन है। अब सबसे पहले हमें बैंडविड्थ अगर निकालनी है तो bandwidth it is equal to F two minus F one, this is equal to 90 minus 10, so this will be 80 kilo hertz. ये आपकी कितनी हो जाएगी 80 किलो हर्ट्ज। अब इसके बाद में आपको निकालनी एफ आर, तो एफ आर कैसे निकालेंगे, resonant frequency F R, this is equal to under root F one into F two. तो चलिए अंडर रूट कर दीजिए इसका, यहाँ से आपका क्या आएगा 90 इंटू टेन इंटू और टेन रेस्ट पावर थ्री इसका और टेन रेस्ट पावर थ्री इसका, यानी कि आपका हो जाएगा टेन रेस्ट पावर सिक्स, ठीक है। और यहाँ से ये सॉरी किलो हर्ट्स में है भाई दोनों, कभी आप सोचो 10 हर्ट्स है, ये भी 10 किलो हर्ट्स है और वो भी 90 किलो हर्ट्स है, तो यहाँ से आपका हो जाएगा 900 इंटू टेन इस पावर थ्री, तो 9 का अंडर रूट थ्री इंटू और टेन इस पावर एट हो जाएगा three into ten इस पावर फोर, ये आपकी क्या आ जाएगी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आ जाएगी इतनी, ठीक है, इतनी हर्ट्स में, या फिर हम इसको लिखें 30 किलो हर्ट्स, 30 किलो हर्ट्स आपकी क्या आ जाएगी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। अब आगे आपको एल और सी निकालने हैं, तो एल और सी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि एल और सी आपके कैसे निकाले जाएंगे। तो देखो कैसे निकालेंगे इसको एल और सी को। सबसे पहले आपने देखा क्वालिटी फैक्टर आपका क्या होता है भाई, it is equal to, uh, resonant frequency, resonant frequency divided by bandwidth, ठीक है। तो यहां से this is also equal to, ये किसके बराबर होता है omega naught L divided by R, ठीक है। तो अब यहां से हमें एल की वैल्यू चाहिए, आर आपका गिवन है क्वेश्चन में, तो डायरेक्ट हम यहां से निकाल सकते हैं इसको, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे आपका, अ, L it is equal to, L it is equal to, uh, resonant, uh, sorry पहले इसको कर लेते हैं, resonant frequency divided by bandwidth. Resonant frequency आपकी कितनी है एफ आर यानी कि 30, so this is 30 divided by 80, और किलो हर्ट्ज से किलो हर्ट्ज आपका क्या हो जाएगा कैंसिल आउट, यानी कि ten is power three into ten is power three, ये आप आपस में क्या हो जाएंगे cancel out. This is equal to omega naught कितना होता है 2 pi F naught into L divided by R. R की वैल्यू कितनी है 1 किलो ओम, आर की वैल्यू कितनी गिवन है 1 किलो ओम। तो यहां से आपका एल की वैल्यू चाहिए आपको, सॉरी हाँ 1 किलो ओम आपको गिवन है, तो इसको हम सोल्व करेंगे। एल की वैल्यू कैसे निकलेगी, L it is equal to, L it is equal to 30 into ten is power three divided by, uh, eighty into two pi, और साथ में आपका क्या है एफ नॉट है, ठीक है। और एफ नॉट की वैल्यू कितनी है 30 किलो हर्ट्ज, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे into thirty into ten to power three, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे कैंसिल आउट, और यहाँ से आपका बचेगा वन अपॉन, वन सिक्सटी पाई। तो इससे ये आपका आ जाएगा इंडक्टेंस, इतना हेनरी आपका क्या होगा, इंडक्टेंस आपका आएगा। और फिर आपको निकालना इसमें कैपेसिटेंस, तो कैपेसिटेंस कैसे निकालेंगे, ओमेगा नोट का square this is equal to one upon under root, oh sorry omega naught it is equal to this, और यहाँ से ओमेगा नोट का स्क्वायर करेंगे और यहाँ से वन अपॉन एल सी कर देंगे। तो अब यहाँ से आपका सी की वैल्यू निकाल सकते हैं, this is equal to one upon L और इंटू ओमेगा नोट का स्क्वायर। तो यहाँ से वन अपॉन एल की वैल्यू कितनी है, one upon one sixty pi, तो वन सिक्सटी पाई आपका ऊपर जाएगा। ओमेगा नोट आपका कितना है, इसका स्क्वायर है आपका, तो टू पाई का स्क्वायर, टू पाई का स्क्वायर यानी कि फोर पाई का स्क्वायर इंटू एफ नोट की स्क्वायर यानी कि thirty into ten is to power three का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, लगभग माइक्रोफेराड में आपका कुछ आंसर आएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया कैपेसिटेंस और ये आपका क्या है इंडक्टेंस। हम दोनों की वैल्यू को क्या, क्या, क्या कर सकते हैं आपका कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके कुछ Numericals थे इस लेक्चर के अंदर रेजोनेंस से रिलेटेड। आ, तो अब हम आगे आपका बाकी के Numericals आपके जो हैं वो टेस्ट सीरीज में भी आपको दिए जाएंगे और बाकी आपके जो प्रीवियस एग्जाम्स के आपके न्यूमेरिकल हैं उसको अलग से आपका डिस्कस किया जाएगा। बाकी आपका रेजोनेंस के अंदर इतना ही। अब आपका नेक्स्ट आपका हम डिस्कस करेंगे इसमें dot polarity, concept of dot polarity and the concept of mutual inductance क्या होता है। और यही आपका चैप्टर जो है ये आपका आगे मशीन्स के अंदर भी बहुत हेल्पफुल रहेगा, जो नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं वो लेक्चर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और आपका मशीन पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है। तो इस लेक्चर के अंदर इतना ही, thank you. बाकी आप पीडीएफ के लिए और बाकी लेक्चर्स के लिए हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, PiFi Learning ऐप, जो आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिलेगी। Thank you, thank you so much.